अस्सलाम दोस्तों, computer guess MCQS lecture two for BPS five to BPS fifteen jobs. दोस्तों, इस लेक्चर में इंतहाई अहम सवालात हैं, इंशाअल्लाह ताला स्केल पाँच और पंद्रह के लिए सवालात ज़रूर लगेंगे। सवाल शुरू करने से पहले दोस्तों, इस वीडियो पर जो है 100 लाइक का टारगेट है, तो आप सब काबिल एहतराम दोस्तों दरख्वास्त इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि जो मेरा एक छोटा सा टारगेट है दोस्तों वो मुकम्मल हो जाए। तो यहाँ पर पहला नंबर सवाल है दोस्तों, ALU is dash. तो दोस्तों इसका मतलब यह है कि ALU का मतलब क्या है, मीन्स इसका फुल फॉर्म क्या है। तो दोस्तों Arithmetic Logic Unit, ए इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों URL is an abbreviation of, तो दोस्तों इस सवाल का मतलब यह है कि URL का मुखफ़्फ़िफ़ है। तो दोस्तों क्या है? Uniform Resource Locator, बी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों one megabyte is equal to, एक मेगाबाइट बराबर है, तो दोस्तों किसका? दस लाख बाइट्स का बराबर है, सी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों the capacity of 3.5 inch floppy disk. दोस्तों कंप्यूटर में एक floppy disk है, हमें हमसे ये पूछा जा रहा है कि 3.5 inch का जो floppy disk है उसकी गुंजाइश कितनी है, उसकी कैपेसिटी कितनी है, मीन्स उसकी Memory कितनी है। तो दोस्तों डी 1.44 MB, D इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों the unit that controls all parts and components of a computer is, तो दोस्तों इस सवाल का मतलब यह है कि वो यूनिट जो कंप्यूटर के तमाम हिस्सों और अज्जा को कंट्रोल करता है, तो दोस्तों CPU, बी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों who is called father of computer, तो दोस्तों कंप्यूटर का फादर Charles Babbage को कहा जाता है। उसके बाद दोस्तों the brain of any computer system is, किसी भी computer system का दिमाग होता है, तो दोस्तों क्या होता है? CPU जो है ब्रेन होता है कंप्यूटर का, सी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों control plus Z shortcut is use to, तो दोस्तों इस सवाल का मतलब यह है कि कंट्रोल प्लस जेड एक शॉर्टकट की है, किसके लिए इस्तेमाल होता है? तो दोस्तों बी Undo, बी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों Which one is an input device, कौन सा एक input device है? तो दोस्तों यहाँ पर जो input device Mouse है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि Mouse के ज़रिए हम डेटा अंदर दाखिल कर सकते हैं। Floppy disk, Monitors, Speakers, ये दोस्तों क्या है? आउटपुट डिवाइस है, ठीक है दोस्तों। बी इसका क्या है? दुरुस्त जवाब है, ये एक input device है Mouse. उसके बाद दोस्तों Which one is not a storage device. इस सवाल का मतलब यह है कि दोस्तों मंदरजा ज़ैल में से कौन सा एक storage device नहीं है। तो दोस्तों प्रिंटर जो है वो एक storage device नहीं है, ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों the device which provides display to users is, तो दोस्तों हाँ हमें इस सवाल से पूछा जा रहा है, इस सवाल का मतलब ये है कि दोस्तों वो आला मीन्स वो डिवाइस जो सार्फिन को डिस्प्ले फराहम करता है। तो दोस्तों मॉनिटर डी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों dash is a spreadsheet developed by Microsoft. तो दोस्तों जो है स्प्रेडशीट, ये लफ्ज़ जहाँ भी हो दोस्तों स्प्रेडशीट को हम एक्सेल कहते हैं। क्या कहते हैं? इस सवाल का मतलब यह है कि डैश एक स्प्रेडशीट है जिसे माइक्रोसॉफ्ट के लिए तैयार किया गया है। तो यहाँ पर क्या है दोस्तों, एक्सेल है। एक्सेल जो है एक स्प्रेडशीट है जो माइक्रोसॉफ्ट के लिए तैयार किया गया है, ठीक है दोस्तों, ये इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों which type of program the Microsoft PowerPoint is. तो दोस्तों इस सवाल का मतलब यह है कि माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट किस किस्म का प्रोग्राम है। तो दोस्तों जो ये प्रेजेंटेशन का एक प्रोग्राम है, पावर पॉइंट के ज़रिए हम प्रेजेंटेशन तैयार कर सकते हैं। बी इसका दुरुस्त जवाब है। तो in M S Word bullets and numbering are in the tab. M S Word में बुलेट्स और नंबरिंग टैब में है। तो दोस्तों कौन से टैब में है? होम में होता है, ठीक है दोस्तों, सी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों shortcut to insert a new slide in current presentation is, मौजूदा प्रेजेंटेशन में नई स्लाइड दाखिल करने के लिए कौन सा शॉर्ट की इस्तेमाल होता है? तो दोस्तों कंट्रोल प्लस एम, ए इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों in M S Word the spelling tools is on dash tool bar. तो दोस्तों स्टैंडर्ड में होता है, ठीक है, बी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों in M S Excel all formulas must begin with. तो दोस्तों इस सवाल का मतलब यह है कि एम एस एक्सेल में आ, तमाम फार्मूला का आगाज़ किससे होना चाहिए? तो दोस्तों इक्वल से, बराबर से हम जो एम एस एक्सेल में जो है फार्मूला पुट करते हैं, सी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों save option is present in dash bar, महफूज करने का ऑप्शन डैश बार में मौजूद है। तो दोस्तों टूल बार में मौजूद होता है, सी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों एडिट द सिलेक्टेड सेल, तो दोस्तों इस सवाल का मतलब यह है कि मुंतखब सेल में तरमीम किस की से किया जाता है। तरमीम का मतलब दोस्तों एडिट, तो दोस्तों एफ टू से, बी इसका दुरुस्त जवाब है। उसके बाद दोस्तों कैड स्टैंडर्ड स्टैंड्स फॉर, कैड का मतलब क्या है? तो दोस्तों कंप्यूटर एडिट डिज़ाइन, ए इसका दुरुस्त जवाब है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों ये सवाल फाइन सवाल था। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द हम एक और सब्जेक्ट का दोस्तों वीडियो अपलोड करेंगे। जाने से पहले आप काबिल एहतराम दोस्तों दरख्वास्त है कि इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, कमेंट्स करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। शुक्रिया दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।